ओम शांति। मैं डॉक्टर सचिन परब मुंबई से बोल रहा हूँ। स्वास्थ्य की श्रृंखला में हमने संपूर्ण स्वास्थ्य, शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य और दो मानसिक बीमारियाँ जो बहुत कॉमन है वो है चिंता की बीमारी और निराशा की या उदासी की बीमारी, इसके बारे में देखा। आज हम स्वास्थ्य का तीसरा पहलू देखने वाले हैं और वो है सामाजिक स्वास्थ्य। सामाजिक स्वास्थ्य या जिसे सोशल हेल्थ अंग्रेज़ी में कहते हैं, एक बहुत इम्पॉर्टेंट स्वास्थ्य है। डिजिटल एज में मैं देख रहा हूँ कि जैसे ये मोबाइल हमारे हाथ में आया है, हमने मोबाइल को ही जैसे भक्ति मार्ग में कहते हैं कि सर्व संबंध तुम्हारे साथ, तो मोबाइल की वजह से रिश्तों की में दरारें आती हमने देखी है। टेक्नोलॉजी के साथ जितना जुड़ रहे हैं रिश्तों से दूर होते जा रहे हैं। रिश्ते बहुत ज़रूरी है। हम हमारे रिश्ते कैसे हैं, फिर वो लौकिक हो अलौकिक हो, दुनिया के रिश्ते हो, अगर आपके रिश्तों में खुशी नहीं है या रिश्ते सुमधुर नहीं है तो आप स्वस्थ नहीं रह सकते, क्योंकि इसका मानसिक स्वास्थ्य के साथ और शारीरिक स्वास्थ्य के साथ भी कनेक्शन है। मुझे एक व्यक्ति आके मुंबई में मिला और मुझे वो पूछ रहा है कि सर आपको मैंने कहीं देखा है, क्या आप मेरे व्हाट्सएप पे हो? मैंने कहा नहीं, मैं व्हाट्सएप पे नहीं हूँ। फिर मुझे वो पूछ रहा है क्या आप मेरे फेसबुक पे हो? मैंने कहा नहीं, मैं फेसबुक पे भी नहीं हूँ। फिर पूछ रहा है क्या आप मेरे इंस्टाग्राम पे हो? मैंने कहा नहीं, मैं इंस्टाग्राम पे भी नहीं हूँ। फिर वो मुझे कह रहा है कि आपको कहीं ना कहीं देखा है, मुझे याद नहीं आ रहा है। और मैंने उसको बहुत प्यार से कहा कि भैया मैं आपके पड़ोस में रहता हूँ। ये हो गई है रिश्ते की हालत। मुंबई जैसे बड़े शहरों में हमारे पड़ोस में कौन रहता है ये हमको पता नहीं, लेकिन फेसबुक के ऊपर पाँच हज़ार दोस्त है। रिश्ते केवल ऑनलाइन नहीं होना चाहिए। मैं हमेशा कहता हूँ कि ऑनलाइन या फेसबुक पे मिलने के बजाय कभी फेस टू फेस भी मिलना चाहिए। बहुत ज़रूरी है। जितने हमारे रिश्ते अच्छे हैं, हम brahmakumaris में कहते तभी आप सहज सदा और सहज फरिश्ते हो सकते हैं। रिश्तों से हमको एनर्जी मिलती है। तो रिश्ते अगर अच्छे रखने हैं तो बहुत सारी बातें हमको ध्यान में रखनी चाहिए। सोशल हेल्थ किसका अच्छा है कि जिसका सोशल कनेक्शंस है।
लोग अकेले होते जा रहे हैं। हम इसको अंग्रेज़ी में आइसोलेशन कहते हैं। आइसोलेशन का मतलब ये नहीं कि आपके जीवन में कोई रिलेटिव्स नहीं है, नहीं, सभी है घर में, माता पिता, भाई बहन, चाचा चाची सभी है। सबके होते हुए भी आप अकेला महसूस कर रहे हैं क्योंकि हमारा कनेक्शन ठीक नहीं है इन लोगों के साथ में। तो पहली बात मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपको सभी से रिश्ते अच्छे रखने हैं, फिर वो पति पत्नी का हो, माँ बाप और बच्चों का हो, या बॉस और सबॉर्डिनेट का हो, तो एक बात हमको ध्यान में रखना है कि कोई भी व्यक्ति संपूर्ण नहीं है परमात्मा के सिवा। जब व्यक्ति संपूर्ण नहीं है तो उससे गलती होगी, माना वो ऐसा करेगा जो नहीं करना चाहिए, तो उसको स्वीकार करना चाहिए। अगर रिश्तों को हमको अच्छा रखना है तो हमेशा रिश्तों में विशेषता देखने का अभ्यास करना चाहिए। होता क्या है कि लोग अवगुण देख के अपने रिश्तों को तोड़ देते हैं। गलतियां सभी करते हैं, हमको ज़्यादा दिनों तक बातों को पकड़ के नहीं रखना चाहिए। हमको जितना जल्दी माफ़ करने के संस्कार होंगे और भूलने के संस्कार होंगे, उतने हम रिश्तों में अच्छी तरह से जा सकते हैं। मेरे पास ऐसे बहुत केसेस हैं जिसमें लोग दुखी इसलिए है क्योंकि साथ वालों के साथ कुछ ऐसे अनबन हुई, कुछ ऐसे बातें हुई जो भूल नहीं पा रहे और माफ़ नहीं कर पा रहे। इसके वजह से अंदर गुस्सा और उदासी बढ़ते जा रही है। तो भूलना सीखे, विशेषता देखे और माफ़ करना सीखे और अपनी बातों को व्यक्त करे। अगर आपको किसी का बिहेवियर अच्छा नहीं लगता है तो आप अच्छे शब्दों में उसको व्यक्त करना सीखे। अपनी बात को ज़रूर रखना चाहिए, सिर्फ रखते वक्त दो बातों का अटेंशन रखे, अपना टोन नहीं बढ़ाना है और सम्मान के साथ अपनी बात रखनी है। उस व्यक्ति को कहना है कि तुम बहुत अच्छे हो, तुमने ये ये काम अच्छा किया है, लेकिन तुमने ये जो किया ये मुझे अच्छा नहीं लगा, आई स्टेटमेंट में बोलना है, और इसके जगह पे आप ये करते तो मुझे अच्छा लगता, आपको क्या लगता है। अगर आप इस टेक्निक से बात करते हैं तो अपने तनाव को आप कंट्रोल में रख सकते हैं और आपके सभी के साथ रिश्ते अच्छे होंगे। और सोशल हेल्थ अगर आपका अच्छा है तो आपका मानसिक स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और आपका शारीरिक स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। तो आइए आज से हम इसका अटेंशन रखते हैं कि परफेक्ट कोई नहीं है तो गलतियां होगी, विशेषताओं को ध्यान में रखना है, सामने वाले को संपूर्ण रूप से स्वीकार करना है। अगर हमको किसी की बात अच्छी नहीं लगती तो कहना ज़रूर है, लेकिन हम कहते हैं it is not what you say but the way you say that makes the difference. अच्छी तरह से अपनी बात को रखना है और अपने रिश्ते में हारमोनी रखना है, सुमधुर रखेंगे तो आपका सामाजिक स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा और आपके खुशी का स्तर बढ़ते जाएगा। अच्छा, ओम शांति।